कोविन रजिस्ट्रेशन जो अनिवार्य था पहले, और Congress Party ने कही, कई बार कई मंचों से हमने कहा कि ये अनिवार्य नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारे देश में कई ऐसे लोग हैं जिनके लिए इंटरनेट की सुविधा नहीं है, डिजिटल सुविधा नहीं है। तब सरकार ने हमारी मांग सुनी, पर मांग सिर्फ आधा सुनी। अभी नीति ये है कि सरकारी अस्पतालों में टीकाकरण के लिए कोविन रजिस्ट्रेशन 18 से 45, 18 टू 44 एज ग्रुप है, कोविन रजिस्ट्रेशन गवर्नमेंट अस्पतालों में उनके लिए अनिवार्य नहीं है, पर प्राइवेट अस्पतालों में अनिवार्य है। तो जैसा कि हमने कहा कि टीकाकरण मुफ्त होना चाहिए गवर्नमेंट अस्पतालों में, निजी अस्पतालों में, कोविन रजिस्ट्रेशन अनिवार्य नहीं होना चाहिए, वॉक इन रजिस्ट्रेशन होना चाहिए गवर्नमेंट वैक्सीनेशन सेंटर में और प्राइवेट वैक्सीनेशन सेंटर में भी।